अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Zulfa Jahan. तो पकौड़े के आवाज़ से आपको पता चल गया ना कितना करारा और कितना क्रंची बना होगा। तो आज का रेसिपी है आलू के पकौड़े की रेसिपी, जो सर्दी के मौसम हो या तो गर्मी के मौसम, हर मौसम में ये सबका फेवरेट होता है। कभी भी इसको बना के खा सकते हैं, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनके तैयार होता है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया तीन आलू और आलू को पहले से ही छील के अच्छे से धो लिया। धोने के बाद मैं इसको बहुत अच्छे से ग्रेट कर लूँगी। मैं मोटा वाला पोर्शन से ग्रेट किया, जो थोड़ा बड़ा बड़ा होता है। बस उसके बाद और इसको अच्छे से धो लेना है और इसको इस तरीके से धो लेना है इसके अंदर का जो स्टार्च है पूरी तरह से चला जाए और पूरी तरह से नीट एंड क्लीन पानी निकले, तब तक इसको धो लेना है। इस तरीके से देखिए एकदम साफ पानी निकला। उसके बाद इसको आप चाहे तो किचन टॉवल में बिछा के इसको अच्छे से पोंछ के ले सकते हैं। मैं इसको अच्छे से हाथ से निचोड़ के ले रही हूँ। मतलब इसके अंदर जितना कम पानी होगा उतना अच्छा होगा ये पकौड़ा। अभी मैं इसको बहुत कम मसाला देके मैरिनेट करूँगी। सबसे पहले दे रही हूँ धनिया पत्ता बारीक काट के, साथ में थोड़ा सा पुदीने के पत्ते, थोड़ा सा नमक, मतलब स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा चिली फ्लेक्स, इसके बदले में चिली पाउडर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और तीन आलू लिया है, इसलिए मैं तीन चम्मच ही कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसके बदले में मैदा भी दे सकते हैं, लेकिन जितना कम देंगे उतना अच्छा होगा। देने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बस मिक्स करके इधर मैं तेल गरम दे दिया था, इसको चेक कर रही हूँ स्टिक से, जैसे हर बार मैं करती हूँ। बबल आने लगा, इसका मतलब ये तैयार है। और देखिए इसको दबाना नहीं है, इसको इस तरीके से हाथ से खाली एक शेप देके आप इसको तेल में छोड़ देना। और जब देंगे इसको पूरा हाई फ्लेम में देना पड़ेगा। आप अगर लो फ्लेम करके देंगे तो ये टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे। हाई फ्लेम होगा तो ये टूटेंगे नहीं, बहुत अच्छे से बांधे रहेंगे। और चिंता मत कीजिए, ये बिल्कुल भी जलेगा नहीं। इसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है, मतलब इसको अच्छे से एक साइड से, मतलब जब आपको लगे कि ये बन चुका है उसके बाद ही इसको पलटना शुरू कीजिए। अलट पलट करके इसको वरिया करके क्रिस्पी करके गोल्डन कलर चाहे तो आप गोल्डन कलर कर सकते हैं, या तो इसी कलर में भी आप जब आपको लगे कि क्रिस्प हो गया बस इसको उतार लीजिए। ये देखिए मैंने इसको हल्का गोल्डन कलर किया।
ये बहुत कम टाइम में बनके तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही यम्मी बनते हैं। बच्चों का बहुत फेवरेट होता है ये। और इसके आवाज़ से आपको पता चल जाएगा ये कितना करारा बना है, क्रंची बना है। सर्दी के मौसम में शाम के चाय के साथ ये परफेक्ट स्नैक है। और इसमें ध्यान देने वाली बात ये है, इसमें बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लावर या तो मैदा ना डालें। डालने से क्या होगा, ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा और सख्त हो जाएंगे, क्रिस्प नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, इस बात को ध्यान में रखते हुए इस पकोड़े को बनाइए और इसका मज़ा लें और मेरे अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए।